शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। विदर्भ पेरेंट्स एसोसिएशन के अध्यक्ष संदीप अग्रवाल ने स्कूलों द्वारा ऑनलाइन पढ़ाई चालू करने को फीस वसूलने का नया हथकंडा बताया है। लॉकडाउन के मद्देनजर बच्चों का नुकसान ना हो, इसीलिए ऑनलाइन क्लासेस लेना शुरू कर दिया है, जिनके गंभीर दुष्परिणाम हैं। इसी का विरोध करते हुए संदीप अग्रवाल ने ऑनलाइन क्लासेस तुरंत रोकने की मांग की है।
कल तक जब भी पेरेंट्स स्कूलों में जाते थे तो टीचर्स उन्हें बच्चों को मोबाइल, लैपटॉप, टीवी से दूर रखने की सलाह देते थे, पर अब अचानक मोबाइल पर पढ़ाई करने की बात कर रहे हैं। यह सब सिर्फ स्कूल संचालकों के दबाव में हो रहा है। कोरोना और लॉकडाउन के चलते पहले ही मध्यम वर्गीय परिवारों की कमर टूट गई है। वे फीस भरने में भी असमर्थ है। ऐसे में उन पर बच्चों के लिए नया फोन और लैपटॉप खरीदने का अनावश्यक बोझ पड़ेगा, जिसे रोकना जरूरी है। शिक्षण उप संचालक के आदेश के बावजूद कई स्कूल एसएमएस तथा फोन के जरिए पेरेंट्स पर फीस भरने के लिए दबाव बना रहे हैं, जो कि गलत है। ऐसी स्कूलों पर तुरंत ही कार्रवाई की जानी चाहिए। विदर्भ पेरेंट्स एसोसिएशन ने लॉकडाउन के दौरान छात्रों की तीन महीने की फीस माफ करने और शैक्षणिक वर्ष 2020 से 21 की स्कूलों की फीस में 50 प्रतिशत की छूट देने की मांग की है। संदीप अग्रवाल का कहना है कि कोरोना महामारी के चलते लॉकडाउन के कारण सभी स्कूल बंद है। कुछ स्कूलों ने केवल अपने आर्थिक स्वार्थों के चलते ऑनलाइन क्लासेस शुरू किए हैं। इन्हें बच्चों पर होने वाले दुष्परिणामों से कोई लेना देना नहीं है। देश विदेश में हुए अनेक शोध बताते हैं कि ऑनलाइन क्लासेस से बच्चों की सेहत और व्यवहार पर गलत असर पड़ता है। बच्चों की आंखों पर तो इसका सबसे ज्यादा असर पड़ता है। बच्चों में आमतौर पर अनुशासन की कमी, कार्य क्षमता की कमी, पढ़ाई का माहौल ना होना, जरूरत से ज्यादा जानकारी होना जैसी शिकायतें आम हैं। मोबाइल रेडिएशन के चलते बच्चों में दिमाग कमजोर होना, ट्यूमर और कैंसर जैसी घातक बीमारियों का भी खतरा है। वैज्ञानिक शोध निष्कर्ष को देखा जाए तो मोबाइल से जो रेडिएशन निकलता है वह बहुत हानिकारक होता है। इससे पाचन शक्ति कमजोर और नींद कम आने की बीमारी चालू हो जाती है। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के एक शोध के अनुसार मोबाइल को ज्यादा देर तक इस्तेमाल करने से कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। अग्रवाल ने कहा कि मोबाइल रेडिएशन के कारण छोटे बच्चों पर गहरा असर पड़ता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के कारण बच्चों के दिमाग की कोशिकाओं को वृद्धि करने में प्रभावित होती है, जिससे ट्यूमर विकसित होता है। इसलिए 15 साल से कम उम्र के बच्चों को कम से कम मोबाइल इस्तेमाल करना चाहिए। INBCN से दीपिका धनेश्वर की रिपोर्ट।